नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं कमिंग भारत। कमिंग भारत की जो टीम है इस टाइम बलिया विधानसभा क्षेत्र में आ चुकी है सर्वे पे। आपको हम बता दें कि इस टाइम हम जिस गांव में हैं ये गांव आता है फेफना विधानसभा क्षेत्र में। आप देख सकते हैं, देखिए जैसे कि बता दूं आपको कि योगी सरकार कहती है कि हम लोग विकास की गंगा जो है यूं बहा रहे हैं। देख सकते हैं कि यही है विकास की गंगा जो बह रही है। आपको बता दें कि यहाँ पे जो भी व्यक्ति इस रोड से जाता है समस्याओं के साथ ही जाता है। जैसे कि मैं बता दूं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा पानी लगा हुआ है, लेकिन योगी सरकार वर्तमान में जो है वो कहती है कि हम लोग विकास की गंगा बह बहा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि चारों तरफ इस तरीके से यहाँ पे पानी लगा हुआ कि यहाँ से बदबू भी आ रहा है। लेकिन अब बात आ जाती है यहाँ वर्तमान के विधायक और वर्तमान में जो भी प्रतिनिधि चुनकर जाता है लेकिन वो लखनऊ का हवा लेने लगता है। आपको बता दें कि अभी तक लगभग दो बार से लगातार यहाँ के प्रतिनिधि जीतकर लखनऊ के एसी में वो बैठे हुए हैं, लेकिन जो भी यहाँ की समस्या है समस्या को देखना वो नहीं चाहते हैं। आप देख सकते हैं कि आपको काफ़ी दूर तक देखने को मिलेगा कि ये रोड एक अच्छा रोड है जो आरसीसी से बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो समस्या है इस समस्या को कोई भी नहीं देख रहा है। यहाँ के लोगों से हमने बात किया तो बात करने से ये मालूम चला कि यहाँ से जो भी व्यक्ति जीत कर जाता है, जैसे कि यहाँ के वर्तमान विधायक उपेंद्र तिवारी हैं, वो आए और देखे और लोगों को ये भी आश्वासन दिया कि इस समस्या को हम बहुत ही जल्दी सॉल्व करेंगे। लेकिन दो बार से लगातार विधायक हो गए, लेकिन एक भी बार इस समस्या को सॉल्व नहीं किए। चलिए यहाँ पे कुछ लोग हैं, उनसे हम बात करेंगे और जानेंगे कि इस समस्या के बारे में जो भी यहाँ के प्रतिनिधि हैं, जैसे प्रधान हैं, यहाँ के वर्तमान विधायक हैं, क्या वो लोग इसके बारे में सोचते हैं कि नहीं सोचते हैं। क्योंकि 2022 का जो चुनाव है नज़दीक आ चुका है और काफ़ी लोग आएंगे और बड़ी बड़ी बातें करेंगे कि आप हमको सपोर्ट कीजिएगा, हमको सपोर्ट कीजिएगा और आपकी जो भी समस्या है हम वो उसको दूर कर देंगे। लेकिन आप देख सकते हैं कि अभी फिलहाल ये जो पानी आप देख रहे हैं ये बारिश का पानी नहीं है, ये मात्र थोड़ा सा पानी है जो घर से पानी आ, काम और काज से बहाया जाता है। लेकिन यहाँ के लोगों का कहना ये भी है कि जब बारिश होती है तो ठेहुना भर पानी हो जाता है और हमें आने और जाने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। चलिए यहाँ पे कुछ लोग ग्रामीण हैं, उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि उनकी समस्या क्या है और यहाँ पे कितना लोग सपोर्ट करते हैं यहाँ के जो प्रतिनिधि हैं, चाहे वो प्रधान हो या वर्तमान के विधायक हैं। दादी, हमें हेल के जालू दिक्कत होला कि ना?
दिक्कत बटले बा आवतन जा जातन जा त दिक्कत नइखे। अब हे तरी ना न पहिले रहल ह।
दिक्कत बा। ना रहल।
ना।
तो अच्छा ये बताई दादी, अभी आपके यहाँ से विधायक जे भी बा, यहाँ के जो भी समस्या बा, आप उनसे कहनी है कि ना कहनी है कि विधायक जी हमारे के यहाँ हाई नाली के समस्या बा, दूर नइखे हो?
अब खूब देखता लो आवता लो देखता लो आपन देख के चल जाता लो।
मतलब आवत अड़न और जात अड़न देख के चल जात अड़न, मतलब समस्या।
लेकिन नइखे हल होत।
हाँ। चलिए कुछ लोग और हैं, उनसे भी बात करेंगे, जानेंगे।
उपेंद्र तिवारी से कहाइल कि देख ली समस्या कितना परेशान में आदमी बा लेकिन उ देख के कतना कि हम का करी।
जी हम्म
हम हम एकर नइखी ना हम एकर प्रधान ना हई प्रधान
हम हाँ।
अच्छा चलिए ठीक है।
करी। ले फरुआ उखाड़ दी।
अच्छा, जैसे कि आपको हम बता दें कि ये लोग उपेंद्र तिवारी जी से इन्होंने कहा कि इस समस्या के बारे में तो उन्होंने कहा कि हम यहाँ के प्रधान नहीं हैं।
हाँ।
चलिए मानते हैं कि वो यहाँ के ग्राम पंचायत के प्रधान नहीं हैं, लेकिन ये भी लोगों का कहना है और लोगों को जानना का बहुत ज़्यादा अधिकार है कि वो इस क्षेत्र से दो दो बार लगातार से विधायक हैं, लेकिन इतना छोटा सा काम जो है जो कि वो अपने चाहे निधि से तो इसको बड़ा कर सकते हैं, लेकिन उनका कहना है कि ये हमारे अंडर में नहीं है। लेकिन अब 2000 का जो चुनाव है, 2022 का चुनाव है, नज़दीक आ गया है और इन्हीं लोगों के बीच में आकर कहेंगे कि हमको वोट दे दो, वोट दे दो। लेकिन अब इन लोगों की बारी है 2022 में कि ये लोग किसको सपोर्ट करेंगे। उपेंद्र तिवारी कहते हैं कि ये हमार काम ना है,
हाँ हमार काम ना है
हाँ।
ना ना प्रधान के काम है।
प्रधान के काम ह। से फरुआ लिया चाची हम उखाड़ देतनी उलाट कहब
तो जब तो जब वोट मांगे यहाँ तक का कहम?
नहीं देंगे?
का ना देब जा हई पानी में हेल के आदमी आइए जाइए वोट दी हमनी
नहीं देंगे। किस
अजी जैसे
के।
फ़ायदे के लिए देंगे?
अच्छा चलिए आप कह रहे हैं किस फायदे के लिए, जैसे कि उन्होंने कहा कि ये हमारा काम नहीं है, हम प्रधान नहीं हैं।
किस फ़ायदे के लिए देंगे? हाँ।
अभी वोट मांगने आएंगे तो क्या कहेंगे आपकी ये वोट भी आपका नहीं है, प्रधान का है,
हम्म।
कहेंगे कि यही में हेला दिया उ नहीं के।
हाँ नहीं। कहेंगे क्यों कहेंगे हम लोग?
हाँ।
नहीं कहेंगे हम लोग देवा ही नहीं करेंगे। किसी हालत में उनको हम लोग देने के लिए तैयार नहीं हैं।
तैयार नहीं है।
हाँ।
जैसे कि मैं बता दूं आपको कि इन लोगों का कहना है कि यहाँ के जो प्रतिनिधि हैं उनको इन्होंने कहा है, लेकिन वो समस्या पे गौर नहीं करते हैं। अगर इस बार वो वोट मांगने आएंगे तो इन लोगों का करारा जवाब होगा कि हमारे पास वोट नहीं है आपके लिए। अच्छा चलिए ठीक है, अभी फ़िलहाल तो वो आपके बीच में आएंगे, अगर वो आते हैं आपसे वोट मांगते हैं तो आप क्या उनको कहेंगे,
यही कहेंगे जो कहे हैं हम लोग। किस किस हालत में मतलब कि किस फ़ायदे के लिए हम आपको वोट देंगे?
क्या कहेंगे, थोड़ा खुल के बोलिए। वो आएंगे ये भी कहेंगे ना कि ऐसा है कि अभी काम काज रुक गया है, वोट दे दीजिए, अगली बार हम लोग काम को कर देंगे, तब क्या करेंगे आप?
कहेंगे कि पहले इसको देखिए इसके बाद से हम लोग देंगे वोट।
अच्छा, मतलब इसको करके दिखाइए उसके बाद हम देंगे, वोट देंगे।
हाँ। हाँ तब देंगे हम लोग। हाँ।
और जैसे मैं बता दूं कि यहाँ के लोगों का कहना ये है कि सबसे पहले काम होगा उसके बाद वोट होगा। चलिए यहाँ पे कुछ युवा हैं, युवा से बात करते हैं, क्योंकि 2022 के चुनाव में सबसे ज़्यादा अगर राय और किसी का सपोर्ट होता है तो वो होता है युवा के। चलिए युवाओं से बात करते हैं और जानते हैं। जी, आपके गांव में देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा समस्या है और यहाँ के वर्तमान विधायक जो हैं, क्या इस समस्या को लेकर आप लोग उनके पास गए?
हाँ। गए थे हम लोग तो वो बोले कि ये जो हो रहा है वो अच्छा नहीं हो रहा है और फिर वो बोले कि यहाँ पर जो काम करना है ये हम लोग को प्रधान के अंडर में आता है, हमारे काम में नहीं आता है ये। इसके लिए या वो बोले और चले गए यहाँ से।
चले गए।
हाँ।
अगर देखा जाए तो अभी चुनाव आ गया है, अभी आएंगे कहेंगे कि हमको वोट दीजिए, हम ये विकास करेंगे वो विकास करेंगे, लेकिन देखा जाए धरातल पे सबसे ज़्यादा यही विकास होता है, रोड होता है, नाली होता है, और आपके प्रतिनिधि कह रहे हैं कि हमारे आ, हक में नहीं आता है, तो क्या जवाब देंगे जब वो आपके बीच में आएंगे वोट लेने के लिए? तो
हम लोग यही बोलेंगे कि मतलब कि ये जो अभी जो नाले का पानी भर रहा है पहले इसको अच्छा से साफ़ करें उसके बाद से फिर जो होगा वो देखा जाएगा फिर।
देखा जाएगा।
हाँ।
अगर मान लीजिए कि अगर वो आते हैं इस पर गौर नहीं करते हैं और नहीं करते हैं तो आप लोगों का क्या सुझाव होगा और आप लोग आने वाले 2022 के चुनाव में किसको सपोर्ट करेंगे?
दो हज़ार बाईस में अगर जो अच्छा काम जो देखिए हमारे कहने का मतलब ये है कोई भी सरकार आए हम लोगों का अच्छा काम चाहिए बस। इसके लिए और दूसरा हम लोग सरकार चुनेंगे और दूसरा सरकार आएगी ज़रूर।
जरूर आएगी।
हाँ।
जैसे मैं बता दूं कि युवाओं का कहना है कि वो आएंगे, लेकिन उनसे सबसे पहले ये कहा जाएगा कि पहले इस वर्क को करके दिखाएं। और युवाओं का सबसे ज़्यादा रुझाव होता है कि काम करने वाला व्यक्ति जो प्रतिनिधि हो। अगर सोशल मीडिया के किसी प्लेटफॉर्म पे वीडियो देख रहे हैं, जैसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिएगा और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.